नमस्कार दोस्तों मैं रुपेश कुमार और आप देख रहे हैं आमारा इंडस्ट्रियाल इलेट्रिकल चानल बोल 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 दोस्तों आज का वीडियो में मैं आपको SCV का ड्रोइंग को समझाने वाला हूँ आप कैसे एक ड्रोइंग को आसानी से समझेंगे आप कहां पे आपको डाउट रहता है आप कहां पे गलती करते हैं मैं आपको चोटा चोटा पॉइंट्स आपको समझाने वाला हूँ जैसे कि आप लोग ACV का ड्रोइंग को आसानी से समझ सकते हैं उसे स्टोडी कर सकते हैं ये बहुत इंपोटन्ट वीडियो है दोस्तो इसलिए आपको लाज तक देखना है लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप हमारा चानल म अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और साथी साथ बेल आइकोन को प्रेस कर दे ताकि मैं आगे जितना सारा वीडियो लाऊं सारे वीडियो आप तक डायरेक्ट नोटी पेसेंजरे पहुन जाए दोस्तों किमकि इस रिपीसी चानल मे जितना सारा इलेट्रिकाल इक्यूमेंट यूज कर रहे हैं जैसा मोटर, ट्रांस्परमर, होयस्ट, क्रेन, भी एबडी, कॉन्वेर वेल्ट, इस पी ये सारे को उपर में ट्रोबल शूटिंग वीडियो प्राक्टिकल वीडियो बनाता हूं अल्रेडी बहुत सारा वीडिय जितना चुका हूं और आगे भी बहुत सारा वीडियो आनेCal में वाला है जोस्तो मैंने एक वीडियो में बनाया था सीर्किर्कर का कॉन्ट्रोल वारिंग इन no लत मिल जाएगा ओव वीडियो को एक बार देख लिजे तो आज का वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ circuit breaker का drawing को आप कैसे story करेंगे आसानीचे आप उसे कैसे समझेंगे तो सबसे पहला चीज क्या है दोस्तों सबसे पहला चीज है कि यह जो drawing है कितना pages का drawing रहता है आप देखे होंगे circuit breaker का drawing जो की 3 pages का हो सकता है 8 pages का हो सकता है तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि कितना pages का drawing है यह देखे दोस्तो drawing का निचले side में यह देखे यहाँ पर देखे दोस्तो seat 1 of 4 लिखा गया है यानि यह जो circuit breaker है 4 pages का circuit breaker है और यह उसका 1st page है तो अगला page देखने के लिए आपको यह देखे दोस्तो उसका second page आ गया यह आ गया उसका third page और यह आ गया उसका last page यानि 4th page यहाँ पर देखे दोस्तो clearly लिखा गया है circuit breaker का drawing number रहेगा drawing number का यह seat 4 of 4 यानि 4 pages का drawing है 4 seat का drawing है और यह उसका last page है तो अभी तक आप समझ गये होंगे कि आपको सबसे पहले देखना है कितना pages का drawing है तो चलिए दोस्तो fast page पे चलते हैं तो fast seat में हमको क्या दिखाई दे रहा है यह देखे दोस्तो सबसे पहले यह उसका हो गया power circuit तो power circuit में आपको क्या देखना है तो power circuit में आपको power related आपको drawing मिलेगा यानि यह R, Y, B and neutral 4 OR का यह power supply है और इसके बीच में आप देख रहे हैं यह वाला यह वाला क्या है Q1 जो लिखा गया है यह है actually circuit breaker जो SCV में बोल रहा हूँ Q1 SCV का नाम यहाँ पे है Q1 अभी यह N और यह Q1 अभी NO में है जैसा कि आप जानते है NO NC drawing में common चीज़ होता है NO यानि normal open तो यह Q1 अभी normal open है यानि off condition में है जैसे यह आप लोग Q1 को close करेंगे contacts NC में convert हो जाएगा Q1 का जो NO contacts है यानि जैसे ही circuit breaker close होगा तो Q1 का जो NO contacts ओ NC में convert हो जाएगा और supply कहा आ जाएगा supply यह side देखिए यह side देखिए outgoing side में supply जाएगा तो यह हो गया उसका power circuit तो बाकी equipment के बारे में मैं आपको समझा देता हूँ तो यहाँ पे और भी कुछ equipment आप देख रहे हैं जैसा कि यह वाला P1 लिखा गया है यह P2 लिखा गया है और यह वाला P3 लिखा गया है जैसे ही आप circuit breaker का उसका जो control panel में जाएंगे वहाँ पे आपको कुछ meter दिखाए दे रहा होगा तो यहाँ पे P1 हो गया energy meter P2 हो गया power factor meter P3 हो गया meter and P4 हो गया volt meter तो यहाँ पे यह अलग-अलग 4 meter है और लास्ट वाला जो और लास्ट वाला जो दिया गया है CDG 31 यह क्या है CDG 31 यानि उसका जो protection relay है उसका number है CDG 31 उसका नाम है CDG 31 यह एक relay है दोस्तो protection relay जो की कुछ condition आएगा तो यह CDG 31 से ही यह circuit breaker ट्रिप हो जाएगा तो सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा और आप उसका निच्चे साइड में यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तो यह देखें दोस्तो कुछ number लिखा गया है 101, 102, 103, 104, 105 एसे 1010 तक तो इसका मतलब क्या है दोस्तो यह जो 101 है दोस्तो 101 यानि यह वाला जोन को आम बोलेंगे 101 जोन यह वाला जोन को बोलेंगे 102 जोन यह वाला जोन को बोलेंगे 103 जोन निच्चे से लेकर उपर तक यह जो जोन को हम बोलेंगे completely 104 जोन आप यह 104 एंड 105 जोन में क्या है एनर्जी मीटर है similarly 106 जोन में क्या है पावर फ्यक्टर मीटर है तो चलिए समाझते हैं इसका जो एनरजी मीटर है energy meter का connection कैसे किया गया है तो यह हो गया दोस्तो energy meter P1 P1 में देखिए कौन-कौन सा OER लगा है यानि जितना आप यहां पे जो line देख रहे हैं line draw किया गया है वो हर एक line एक OER को represent करता है तो यहां पे कौन-कौन सा OER आके लगेगा यह देखिए दोस्तो energy meter के लिए हमको चाहिए voltage and current का source तो यह वाला जो देख रहे हैं दोस्तो यह हो गया उसका city यानि current का source हमको यहां से मिलेगा यहां पे तीन city है T1, T2 and T3 और यहां पे देखिए दोस्तो city का numbering कैसे किया गया है यह देखिए दोस्तो T1, T2, T3 city तीन city है R page, Y page and B page के लिए तीन city यूज किया गया है यह हो जो city का secondary रहता है दोस्तो जैसे मैंने बहुत सारा वीडियो में बोला है कि city का जो secondary रहता है यहां पे देखिए दोस्तो city secondary और आर्थिंग कर दिया जाता है और उसके बाद देखिए दोस्तो यह connection कैसा होता है सबसे पहले देखिए दोस्तो यह वला और second city का देखिए यहां पे आया है और third city का देखिए यहां पे आया है तो तीनो city का connection ऐसा हुआ है दोस्तो energy meter के साथ यानि R page, Y page, blue page का तीनो city का current energy meter में आया है और energy meter में हमको क्या चाहिए energy meter में यह हो गया current का signal चला गया, अभी हमको चाहिए voltage source तो voltage source कहां से आएगा तो voltage source हमको देखिए यहां से मिला है यहवाला जो देख रहे हैं दोस्तो तीनो fuse है, तीन fuse है R page में एक fuse लगा है Y phase में एक fuse लगा है और blue phase में भी एक fuse लगा है तो तीनो phase का तीन fuse है जो की हम जो की यहां से source मिलेगा यह energy meter को source मिलेगा ठीक है दोस्तों अभी आपको समझ में आ गया कि energy meter का connection कैसा होता है तो अभी आप सोच रहे होंगी कि energy meter में कहां पर हमको यह connection करना है तो energy meter का आप देखेंगे वहाँ पर उसका जो wiring diagram है वहाँ पर लगा होता है energy meter का side में उसका wiring diagram लगा होता है यानि आपको voltage का source कहां पर देना है current का source कहां पर देना है energy meter में clearly लिखा होता है दोस्तों उसका जो name plate रहेगा name plate में mention रहता है तो इसी तरीके से आप लोग energy meter के साथ CT and PT का वेरिंग अप कर देंगे energy meter के साथ current and voltage का connection कर देंगे उसके बाद देखें दोस्तों समझते हैं power factor meter तो power factor meter को हमको क्या चाहिए होगा power factor meter में भी हमको current and voltage का source चाहिए होगा तो similarly यहाँ पे current का source भी दिया गया है यहाँ से tapping करके लिया गया है तो यह हो गया power factor meter का connection अभी हम समझते हैं ammeter का connection कैसे किया जाता है आप देखेंगे हर एक phase का current आपको दिखाई देता है ammeter में यानि ammeter के साथ एक selector switch जो आपको लगा होता है जो selector switch को अगर आप R पे move करेंगे R पे select करेंगे तो R phase का current दिखाई देगा Y phase set करेंगे Y phase select करेंगे तो Y phase का current आपको नजर आएगा और B phase में अगर आप selector switch को select करेंगे तो blue phase का current आपको नजर आएगा तो यह कैसे होता है दोस्तों यहाँ पे देखिए दोस्तों यह city का wiring क्या गया है आमिटर के साथ और आमिटर का जो सिलेक्टर स्विश है दोस्तों यह हो गया आमिटर सिलेक्टर स्विश यह जो S1 लिखा गया है S1 हो गया आमिटर सिलेक्टर स्विश तो आमिटर का कनेक्शन सिलेक्टर स्विश के साथ होगा और selector switch में हम लोग जो current का feedback दे रहे हैं, current source दे रहे हैं, और selector switch के साथ connect होगा, और ammeter में only, और ammeter में आप देखेंगे only two or connect क्या गया है, जो कि selector switch से only two or जाएगा ammeter को, तो यह हो गया ammeter का connection, अभी हम समझते हैं, voltmeter का connection, यह देखिए दोस्तों, voltmeter, तो similarly यहाँ पर voltmeter के साथ, एक selector switch भी लगा गया है, जो selector switch का number है S2, ammeter का जो selector switch था, वो था S1, और voltmeter का जो selector switch है, वो है S2, तो यह S2 को हमको supply देना पड़ेगा, S2 के साथ, यह जो voltage source है, voltage source को connect करना पड़ेगा, और voltmeter आप देख रहे हैं, only two or connect किया गया है, यानि selector switch को, ry पे select करेंगे, तो ry का जो line voltage हो, ry का जो line voltage है, वो बोल्ट मिटर में आ जाएगा, yb में select करेंगे, तो yb का बीच में जो line voltage है, वो बोल्ट मिटर में, तो यह हो गया दोस्तो, ammeter, voltmeter, energy meter का connection, तो अभी आम समझते हैं दोस्तो, जो last बाला चीज़े, important चीज़े, यह जो relay दिया गया है, cdg-31, cdg-31 का connection कैसे करेंगे, तो drawing पर आप देख रहें दोस्तो, यह हो गया उसका औरेक city, तो first बाला जो city था, वो metering के लिए यूज़ुआ था, तो उसका जो city रेश्यूर होएगा दोस्तो, secondary side उसका 1 रहेगा, उसका जो city secondary रहेगा, city secondary 1 रहेगा, लेकिन protection के लिए, जो city secondary है दोस्तो, city secondary हमेशा 5 रहेगा, तो यहाँ पर जो city का secondary है, city secondary 5 रहेगा, तो यहाँ पर आप देख रहें, उसका भी city secondary का, जो s2 point है, s2 point को एक common कर दिया गया है, उसको भी arthing कर दिया गया है, यानि city secondary, जो common point है किया जाता है, s2 point, s2 को commonly ground कर दिया जाता है, तो यह आ जाता है, हमारा relay में connection हो जाता है, तो यह हो गया दोस्तो, power circuit का drawing, यानि scv का power circuit drawing है दोस्तो, आपको ऐसे story करना है, ऐसे आपको समझना है, सबसे पहले आपको समझना है कि equipment का नाम क्या है, यानि P1 क्या है, यहाँ पे P1 हो गया, energy meter, जो कि यहाँ पे लिखा हुए है दोस्तो, energy meter, P2 क्या है, नीचे side में आपको मिल जाएगा, उसी zone का नीचे, power factor meter, P3, आपको नीचे उसका description मिल जाएगा, जो कि ammeter है, current जो करेगा, और P4 क्या है, P4 है, volt meter, जहाँ पे voltage जो करेगा, तो यह हो गया दोस्तो, first page, तो अगला वीडियो में मैं आपको समझाने वाला हूँ, उसका control wearing, यानि जो अगला page है दोस्तो, यहाँ पे complete control wearing है, second page, third page and fourth page में complete control wearing है, तो मैं अगले वीडियो में आपको control wearing के बारे में समझाने वाला हूँ दोस्तो, आज का वीडियो को देखने के बाद आपको काफी कुछ सिखने को मिला होगा, तो वीडियो आचा लगे, तो वीडियो को like करे, हमारा चानल को subscribe करे, और देखते रहे हैं, इंडुस्त्रियाल इलेट्रिकाल चानल बोल बोल मिलते हैं, अगले वीडियो में, नमस्कार,